madhya pradesh में जिन सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं, वहां कांग्रेस के सामने बहुत बड़ी चुनौती है। चुनौती है ऐसे प्रत्याशियों को ढूंढने की जो वहां पहले कांग्रेस के टिकट पर लड़ चुके प्रत्याशियों को हरा चुके हों, क्योंकि पहले के सारे कांग्रेसी अब वहां भाजपाई हो चुके हैं। लिहाजा हर सीट पर कांग्रेस एक दमदार प्रत्याशी तलाश रही है। बाकी सीटों पर तो नहीं, पर फिलहाल कांग्रेस को डबरा सीट से imarti devi के लिए दमदार तोड़ मिल गया है। जिस नाम को इमरती के खिलाफ खड़ा करने का कांग्रेस ने सोचा है, वो नाम किसी को भी चौंका सकता है, क्योंकि ये नाम किसी कांग्रेस नेता का नहीं है, बल्कि कांग्रेस को इमरती का विकल्प बसपा में मिला है। imarti devi के खिलाफ कांग्रेस बसपा नेता satyaprakashipedseriya को खड़ा कर सकती है, जिन्हें हाल ही में बसपा से निष्कासित कर दिया गया है। खबर है कि निष्कासन के बाद से ही पटसेरिया लगातार कांग्रेस नेताओं के टच में है। आपको बता दें कि पटसेरिया gwalior chambal की बहुत पुरानी नेता हैं, जो 2 बार डबरा नगर पालिका की अध्यक्ष भी रह चुकी हैं। इस नाते माना जा रहा है कि क्षेत्र में उनकी अच्छी पकड़ का खामियाजा इमरती को भुगतना पड़ सकता है।